स्वागत है आप सभी का अभी के YouTube चैनल Online Tech World में और मैं हूँ रवीरेंजन और आप देख रहे हैं Online Tech World इस वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ Top 5 Gerox मसीन के बारे में अगर आप एक Estationary Shop open करने की सोच रहें या फिर आप एक Printing Shop open करने की सोच रहें तो Gerox एक ऐसा मसीन है जिसकी वज़ा से आप अपनी Income को Enhance कर सकते हैं और काफी सारे Stores On Earth जो हैं वो Gerox मसीन अपने Store पे रखते हैं इसमें One Time Investment होती है और यह काफी लंबे टाइम तक आपको पैसे कमा के देता है जो Investment है वो भी काफी कम होती है One Time Investment है और इसकी जो Profit है वो भी काफी अच्छी Profit Margin आपको निकाल के देता है अगर आपका स्टेशनरी का सौफ है या फिर आपका कोई परचुन की दुकान है या फिर ग्रोसरी स्टोर है या फिर आप सरी प्रिंटिंग ही प्रोवाइड करते हैं तो आपके लिए Gerox मसीन रखना बहुत ही फायदे का सौधा होगा तो इस वीडियो में मैं आपको टॉप 5 Gerox मसीन के बारे में बताऊंगा आप आसानी से जो है Gerox कर सकते हैं और एक अच्छा source of income स्टार्ट कर सकते हैं अपने existing business के साथ भी तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं और मैं आपको टॉप 5 बेस्ट बजटेबल Gerox मसीन के बारे में इसमें डिटेल में बताने वाला हूँ कि कौन से ऐसे Gerox मसीन है जिसको आपको पर्चिस करना चाहिए कितने investment में आप जो है Gerox का काम भी start कर सकते हैं तो बीना time क चलते हैं स्क्रीन के और वहां पर मैं आपको टॉप 5 बेस्ट बजटेबल Gerox मसीन के बारे में बताने वाला हूँ लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक जरूर कर दीजेगा जिससे ज आपको प्रिंटिंग कोपी और स्कैनिंग की फैसिलिटी देखने को मिल जाती है अगर ओवर ओल इसके प्रिंटिंग स्पीड की बात करें तो तकरीवन आपको 40 पेज पर मिनट ये प्रिंट करके दे सकता है एफ और साइज में अगर रेजलूशन की बात करें तो 300 600 1200 डिप sea to your support की और साथ में अगर इसके कार्ट्रेज की बात करें तो इसे आपको demais कार्ट्रेज करना परेगा और प्रोसेशर इसमें जो यूज़ में आता है वह व एट-हंंडेड-मेगा हर्स का प्रोसेश एगा जाता है अगर वारेंट की बात करे तो वह अयर्की एडिशनल वार A6 B5 लेटर और लीगल साइज के पेपर ये सपोर्ट करता है प्रिंटिंग मोनोक्रोम है वार्म अप टाइम जो इसका है एप्रॉक्सिमेटली 17 सेकेंड का वार्म अप टाइम है यानि कि जब आप इस प्रिंटर को यूज करने के लिए आन करेंगे कि प्रिंटर रेडी हो जा इसकेंड टू इमेल कर सकते हैं एसकेंड से आफ एप टीपी कर भी ट्रांसफर कर सकते हैं साथ में एसकेंड टू यूएसबी में भी आप एसकेंड कर सकते हैं एसकेंड रिजूलिशन की अगर बात करें तो आपको इसमें 200 इंटू 200 डिपी आई और 600 इंटू 600 डिपी आई तो वहां से जाके आप मार्केट में जो बेस्ट प्राइस चल रहा होगा उसे चेक कर सकते हैं अगर आप अपने आफिस के लिए एक बजट में जिरोक्स मसीन कम प्रिंटर अगर देख रहे हैं तो यह एक अच्छा उप्शन आपके लिए साबित हो सकता है नमबर 4 पे हमारे लिस्ट में हैं HP का MFP M72625DN Multifunctional Gerox Machine यह एक Monochrome Multifunctional Gerox Machine है जिसमें आपको Printing, Copy, Scanning and Facts की सुविदा मिल जाती है अगर इसके Printing Speed की बात करें तो अप्टू 25 पेज पर मिनट आप इसमें प्रिंट कर सकते हैं Resolution जो आपको Support मिलता है इसमें 600 x 600 DPI का Printing में आपको Resolution मिल जाएगा अगर इसके Monthly Duty Cycle की बात करें A4 Size में तो अप्टू 80,000 पेज आप पर मंथ निकाल सकते हैं इससे Print Technology जो है इसमें लेजर का यूज किया गया हुआ है अगर Display की बात करें तो इसमें आपको Color Touch Screen भी मिल जाता है इसमें Mobile Printing की भी Facility एवलेबल है आप इस Gerox Machine से Mobile के Through भी Print कर सकते हैं या फिर Copy या Scan कर सकते हैं अगर इसकी Connectivity की बात करें तो ये USB और Wireless दोनों से ही Operate हो जाता है Paper Size जो Support करता है वो है A3, A4, A5, A6, B4, B5, 8K, 16K तक के Paper को ये Support करता है इसमें Automatically Duplex Printing की भी Facility आपको देखने को मिल जाएगी अगर इसके Scanner की बात करें तो ये एक Flat Bed के साथ आपको मिलता है अगर Scan Resolution की बात करें तो ये 600 x 600 DPI प्रोवाइट करता है Scan Size जो है वो Standard आपको 297 x 437 mm तक के Paper Size को ये Scan कर लेगा Two Side Scanning भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा जिसमें 100 Seat Reserving ADF के साथ आपको मिलता है अगर Operating Temperature की बात करें तो तकरीवन 15 to 30 degree Celsius तक इसका Temperature चला जाता है इसमें आपको 1.5 GB का Memory भी देखने को मिल जाएगा ये Windows, Mac और Linux तीनों Operating System को सपोर्ट करता है तो अगर आप एक Heavy Duty, Multifunctional, Monochrome, Gerox Machine या फिर Printer, Scanner या Fax के साथ All in One Package देख रहे हैं तो ये One of the Best Option है आपके लिए अगर आपका Heavy Work है काफी जादा आपको Gerox निकालना है, काफी जादा Printing करनी है और एक सही Product अगर आप देख रहे हैं अगर इसका Current Market Price की बात करें तो तक्रीबर 1,95,000 का आपको ये परेगा Best Buy Link description में आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाके Current Market Price आप चेक कर सकते हैं Number 3 पे हमारे लिस्ट में है Brother का DCP L5600TN Multifunctional Gerox Machine इसमें आपको Printing, Scanning और Copy करने का Function मिल जाता है अगर इसके Printing Speed की बात करें तो तक्रीबर 40 पेज़ पर मिनट ये आपको Print करके दे देगा अगर Resolution की बात करें तो Up to 1200 x 1200 dpi प्रोवाइड करता है और Duplex Printing जो है आपको इसमें देखने को मिल जाएगा 8000 Page Inbox Toner आपको Print करके प्रोवाइड करेंगा साथ में अगर Printing Technology की बात करें तो इसमें आपको Laser Technology पे ये Print करता है अगर Display की बात करें तो इसमें 3.7 इंच का TFT Color LCD देखने को मिल जाएगा Paper Size जो Support करता है वो है A4 Letter और Legal Size के Paper को ये Support करता है इसमें जो Paper Type Support करता है वो है Plain Paper, Letter Head, Colored Paper, Thin Paper, Recycle Paper को ये Support करता है अगर इसके Scanner की बात करें तो ये आपको Flatbed ADF Scanner प्रोवाइड करता है Scan Resolution की बात करें तो इसमें भी आपको 200 x 200 dpi मिल जाती है Color और Monochrome दोनों तरह के Scanning ये Provide कर देता है अगर Connectivity की बात करें तो USB और LAN दोनों से ही आप इसको Connect करके Use कर सकते है 512 MB का Memory आपको इसमें In-Build मिल जाता है Window, Mac दोनों Operating System को ये Support करता है Product की Warranty कंपनी आपको One Year की On-Sight Product Warranty भी Provide करती है अगर इसके Market Price की बात करें तो Current Market Price तकरिवन 40,000 का Market में ये Available है Best Buy Link आपको Description में मिल जाएगा तो वहाँ से जाके आप इसका Current Market Price चेक कर सकते हैं Second Number पे हमारे लिस्ट में Canon का MF445DW Multifunctional Gerox Machine है इसमें आपको Printing, Scanning, Copy और Fax की Facility मिल जाती है अगर Printing Speed की अगर बात करें तो 38 पेज पर मिनट ये Print प्रोवाइड कर देता है A4 Size में 900 seat का इसका Input Capacity है अगर इसके Resolution की बात करें 200 by 1200 dpi तक की Resolution आपको Printing में मिल जाती है और 750 से लेके 4000 पेज की Printing Volume ये Monthly सपोर्ट करता है ये एक Laser Technology Based Printing प्रोवाइड करता है इसके LCD की बात करें तो इसमें आपको 12.7 cm यानि की 5 इंच का Color LCD भी मिल जाता है Duplex Scan आप इसमें Single Pass में कर सकते हैं Expandable Paper Capacity Tray भी आपको मिल जाती है साथ में Wireless Printing और Direct USB Printing भी आप कर सकते हैं अगर इसके Warm Up Time की बात करें तो 14 सेकेंड इसका Warm Up Time है जो की अपने सेगमेंट में बहुत ही कम है Auto Duplex Printing तो प्रोवाइड करता ही है और साथ में अगर Paper Size की बात करें तो A4, Legal, Later, Indian Legal इस टाइप के Size को ये सपोर्ट करता है और अगर Paper Type की बात करें तो आप Plain Paper, Recycle Paper, Color Paper, Heavy Paper, Label, Postcard, Enveloped Type के Paper पे भी प्रिंटिंग बरे असानी से कर सकते हैं इसमें Wire और Wireless Connectivity के साथ ये आता है 80,000 Pays Monthly Duty Cycle ये आपको प्रोवाइड करता है अगर आपकी यूजेज काफी जादा है तो आपके लिए ये जिरॉक्स मसीन कम प्रिंटर बहुत ही काम का साबीत हो सकता है इसमें जो Toner यूज होता है वो है Canon का 052 और 052H Cartridge जो है आप इसमें यूज कर सकते हैं अगर इसके Market Price की अगर हम बात करें तो तक्रीबन 63,000 के आसपास ये Market में Available है Best Buy Link आपको Description में मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप इसका Current Market Price चेक कर सकते हैं और अगर पर्चेस करना चाहें तो पर्चेस भी कर सकते हैं नमबर वन पे हमारे लिस्ट में है HP का MFP M479 FDW Multifunctional Gerox Machine ये वन आप दे बेस्ट Gerox Machine में से एक है इसमें आपको Printing, Scanning, Copy, Facts, Email सारी फैसलिटी इसमें आपको मिल जाती है अगर Printing Speed की बात करें तो अप टू 28 पेज पर मिनट ब्लैक है और कलर तोनों ही आप प्रिंट कर पाओगे Auto Duplex Printing की Facility भी इसमें आपको मिल जाती है अगर Monthly Duty Cycle की बात करें तो अप टू 50,000 पेज का इनका Monthly Duty Cycle है जो की काफी decent Monthly Cycle है अगर Display की हम बात करें तो 4.3 इंच का आपको Touch Display मिल जाता है जो की CGD के अंतरगत आता है Color Display आपको इसमें देखने को मिल जाएगा अगर Mobile Printing की बात करें तो उसकी भी Capability इस Scanner की या Gerox Machine की है आप Mobile से भी इसको काफी अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे अगर Paper Size की बात करें तो इसमें आप Letter, Legal, Executive और Envelope Type के Paper Size को यूज कर सकते हैं अगर Paper Type की बात करें तो Glossy, Letter Head, Photo, Plain Paper, Recycle Paper को आप यूज में ला सकते हैं अगर इसकी वारेंटी की बात करें तो One Year Company इसके वारेंटी देती है साथ में Extended Warranty भी इसके साथ ले सकते हैं जो की HP के Terms and Condition के साथ वारेंटी आती है ये One of the Best Xerox Machine है क्योंकि इसमें आपको काफी सारे latest technology और latest features आपको देखने को मिल जाता है अगर इसके market price की बात करें तो तक्रीबन 1,25,000 का market में ये एवलेबल है Best Buy Link आपको description में मिल जाएगा तो वहां से भी जाके आप इसका current market price चेक कर सकते हैं ये Jerox Machine जो है Mac और Windows दूनों को सपोर्ट करता है Connectivity की भी इसू नहीं आएगी तो इस वीडियो में इतना ही होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो और आपकी सारी quality वगरे जो है वो solve हो चुकी हो अगर आप कोई भी Jerox Machine पर्चेश करना चाहते हैं तो link आपको description में मिल जाएगा वहां से जाके आप पर्चेश कर सकते हैं फिर मिलता हूँ आपसे किसी नए वीडियो में किसी नए topic पर तब तक के लिए safe रहिए secure रहिए जैहिन नमस्ते